हेलो एवरीवान वेल्कम बैक टो फिजिक्स फेंटम काईज मैम इस मनीश्या एंड अगें आपक विडियो आज का जो हमारा टॉपिक है वो संडे में यह मैं बताने वाली हूं कि वो एसेट्स जिन को हम खाते हैं या जिन एसेट्स को हम कंजियों करते हैं अब आप यह सूचेंगे क्या एसेट्स को भी खा सकता है क्या ऐसा पॉसिबल है तो सीरियसली यह चीज पॉसिबल है एवन बहुत सारी ऐसे चीज़े खाते हैं जिसमें हमें यह नहीं पता होता कि इसकेंदर कौन सा एसेड है तो ऐसा हमें उस ट्राइम पर लगता है कि हाँ कभी नहीं खा सकते क्योंकि एसेड का नाम आते ही एसेड वर्ड दिमाग में आते ही हमें यही रखता है कि कुछ क्यामिकल होगा कुछ हामफुल होगा मनदब की बॉड़ी के लिए इंजीरियस होगा है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा और खाने का तो सोची नहीं स तो ऐसे हैं जिनको रेगुलर बैस पे लेते हैं बल्लब दिन में दो से तीन बाद लेते हैं उन प्रोडक्स को और कई ऐसे हैं जिनको ऊकेशनल पर, मन्थली बेस पर, वीक्ली बेस पर, आप बोड़ी में उसको रिलेटिद है और अब आपको बीस लगे तो लाशे के या फिर वो एसेट्स जो हमारे food particles में present होते हैं और हमने कभी notice नहीं क्या होता, observe नहीं क्या होता और पता नहीं होता कि इस इस टाइप के भी एसेट्स होते हैं अब देखी, पहली सबसे पहली चीज दोना, एक misconception होता है कि जो एसेट्स होते हैं वो हमफुल है, बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं तो यह एक तरीके की गलत पहम ही होती है कि ऐसा होता है, हाँ, मैं यह नहीं कहरो कि एसेट्स बिल्कुल भी हमफुल होते हैं, बहुत सारी वराइटी होती है, बहुत सारे ऐसे ऐसेट्स होते हैं, जो बहुत जादा हमफुल होते हैं, एसेट्स होते हैं, जो बहुत सारे ऐस अगर आपको थोड़ा बहुत भी पेपर याद हो तो आप यह आइडिया लगा सकते हैं कि एसे क्या होते हैं जो कि वाटर सॉलिबल हो वाटर सॉलिबल का मदलब हो गया है कि पानी में जो घुल जाते हैं पानी में जो गुलन शील होते हैं उन्हें हम एसेड कहते हैं और सिर्फ पानी में गुलन या जो वाटर सॉलिबल होते हैं वो इनफ नहीं होते हैं इसके अलावा एक और इसकी प्रॉपर्टी होती है कि यह वाटर सॉलिबल होने के साथ साथ ट तो अब देखे, पहले चीज़ तो आते है कि जो फूड एसेट्स होते हैं, उनको फूड एसेट्स होते हैं, जिनको हम खा सकते हैं, और जो हमारी हेल्थ के लिए हामफुल नहीं होते, इवन उनको खाने से हमारी जो हेल्थ है उसमें इंप्रूफमेंट आपको देखने को मिल हमारी जो बैलन्स टाइट होती है, जिसमें कार्भो हाइडरेट, प्रोटीन, लिपिड, फाट, ओइल्स, मिनराल्स तो यह सब चीज़े जो प्रेजन होती हैं, उनमें एसेड भी वो टाइप के एक एक इम्पॉर्टन रोल प्लेई करते हैं, जो हमारी बैलन्स टाइट को क किसी चीज में कुछ जादा कुएंटिटी में किसी में कम क्यांटिटी में लेकिन हाँ यह जो फूट पार्टिकल्स होते हैं, उनके अंदर प्रेजेटेबल्स हैं उनके अंदर जो अशेड प्रेजन होते हैं यह उसको एक फ्लेवर मतलब जैसे मानिए आपने औरेंज, संत जो नहीं सोय है चाहिताए तोई जाता है मे पता लग जाता है यह चीज लेमन का डितर का अचा है है यह स्मयज में है आसे उन से पxe की का तोने चीज नोगे से ऑफ बल्ते होते हैं लोग में है pronounced orange ब्हुंच के डितर है कोई बल्ते का शाफ धानले बाल में का है या औरेंज का है तो जो एसे होते है न वो इसी काम के लिए यूसफुल होते हैं कि एक फ्लेवर देते हैं आपकी टंग पे एक टेस्ट छोड़ जाते हैं जिससे कि आप उससे रिलेटर चीज को दुबारा कभी खाते हैं तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि यह ची चीजों को हम खाने में भी यूस करते हैं सबसे पहला अगर बात करें तो सबसे पहला और कॉमन एसे बहुत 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 कॉमन है अगर आप एक्जाम की गवर्मेंट जॉब की एक्जाम की प्रेपरेशन करते हैं तो यह क्वेशन इतना कॉमन है बहुत सारे एक्जाम में यह पूछी जाती है और अगर आप CBAC board की preparation करते हैं 10th, 9th, 9th, 11th ऐसे classes में करते हैं तो अभी यह basic question है कई बार आपको exam में देखने को मिल जाएगा पहली चीज, citric acid मतलब कि जो citric arm होता है यह किसके अंदर पाया जाता है तो citric acid हमेशा जो citrus fruit होते हैं, citrus मतलब कि जो पानी वाले juicy fruits होते हैं जिनमें juice available होता है जो सुखे सुखे हैं ही लगते taste में, जैसे apple का है, apple एक citrus fruit नहीं है, apple में आपको roughage मिलेगा लेकिन उसमें कभी भी आपको juicy जैसा फील नहीं होता orange है, lemon है, pineapple है, यह चीज़े क्या होती है, इनमें juice available होता है, तो जो ऐसे juicy पानी वाले fruits होते हैं, टेस्ट में खटे होते हैं, इनको हम citrus fruit कहते हैं तो जितने भी हमारे पास में citrus fruits होते हैं, उनके अंदर, mostly, 99% citrus fruits के अंदर, citric acid पाया जाता है, नाम से यह citrus fruits, citric acid तो आप यहाद रख सकते हैं, इसके अलाबा, जो unexpected है, मतलब एक ऐसा fruit है, जो एक unexpected है, कि जिसमें citrus, citric acid पाया जाता है, that is plomigranite, अनार, अनार के अंदर भी, जो citric acid पाया जाता है, तो यह अपोचीज समझ में आ गई, question कैसे exam में आ जाता है, आपको तीन से चार fruits के नाम दे जाएंगे, और उसके बाद में आपसे पूछा जा सकता है, कि यह जो citric acid, इन चारों में से किसमें अविलेबल है, यह कोई fruit आपको दे दिया जाए, कुछ एपको दे जाया जाया जाया, पुचा जाया कि चले बताई इसके अनदर कौन सा ऐसे प्रेज़ें तो आपको पता होगा, तभी तो आप बता पाएंगे, आपो टॉमेटो का मैंने इसले है बहुत कॉमने है, डेली बेसी पर आपके ज़गी बनती होगी, उस लगे ही, तिन आता है वो आता है Malic Acid नाम देखे पेला था Citric C-I-T-R-I-C Citric Acid Second Acid आता है Malic Acid जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है सबसे ज़्यादा किस फूट में Malic Acid पाया जाता है तो उसका नाम है Apple मेरा फेवरिट फूट है यह तो Apple के अंदर पाया जाता है जाता है Apple के अलावा और जो fruits जिसके अंदर यह fruits यह vegetables जिसके अंदर Malic Acid पाया जाता है तो वह हैं हमारी broccoli broccoli में भी Malic Acid पाया जाता है इसके अलावा बनाना में भी कुछ amount आपको Malic Acid का देखने को अधर देखेगा तो नहीं आपको पता चल जाता है Next हमारे पास में First Rogaceptric Acid Second one is Malic Acid इसके बाद में आता है Tartaric Acid जो होता है किसके अंदर present होता है Himli का नाम तो सबने सुना होगा और अगर आप South Indian dishes खाते हैं तो उसमें Sambar जो बनता है उसमें Himli केरती ही केरती है इसके अलावा भी अपने Himli खटी मीठी खाई होगी समने तो जो Himli है ना उसके अंदर जो Acid present होता है वो होता है Tartaric Acid Turmanite के अंदर जो Acid पाया जाता है उसे हम Tartaric Acid खहते हैं Himli के अलावा दो और ऐसी चीज़ें जिसके अंदर जो Tartaric Acid वो पाया जाता है तो Himli के अलावा वो तू चीज़ें फ़स्ट तो आती है हमारे पास में अप्रिकॉट इसके अलावा पोटेटो अलू इसके अंदर भी जो Tartaric Acid वो पाया जाता है यहां तक समझ में आया आपको इसके बाद में हमारे पास टोटल 3 Acids मैंने आपको समझा दिये 1st Citric Acid कहां पाया जाता है किन टाइम के fruits में 2nd मैंने आपको बदाया Malic Acid 3rd one is Tartaric Acid इन 3 Acids के बाद में 4 पे जो Acid आता है उस Acid का नाम है Tannic Acid Tannic Acid Tannic Acid पाया जाता है टी के अंदर चाय सुबह शुरुवात आप सबकी चाय से होती होगी 99% लोग जो है ना सुबह breakfast में नहीं तो बैट टी उनको चाय चाहिए ही चाहिए होती है तो वो जो चाय है उसके अंदर जो Acid प्रेजन होता है वो होता है Tannic Acid इसके अलावा चाय में जो Acid है उसमें कुछ हद तक Variations आ जाती है इसके पीछे की वज़े ही सरफ इतनी है कि आप किस तरीके की चाय पीते हैं और किस टाइप का जो Brand होता है ना थोड़ी बहुत उसमें और किस टाइप के आप चाय पी रहे हैं अगर आप मेंसे कोई चाय लवर होगा टी लवर जिसको कह सकते हैं जिसको बहुत पसंद है चाय पीना तो उसके लिए एक गुड न्यूस मैं बता देती हूं कि इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम चाय का ही कंसर्ट पढ़ेंगे कहा हुगा ही जाती है कितने temperature पे क्या इसके importance होते हैं इसके बाद में अबपट संका मतलब यह नहीं कि सारण दिन चाय चाय पीनी है अबट टो सब्सक्टेkt और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो का आपिक अभी से mind में set कर लीजेगा कि next video का topic होगा हमारा चाय, ती जिसको खेते हैं और ये topic होगा ये वीडियो आपको तभी तो मिलेगी ना जब आप channel को subscribe करेंगे bell icon को press करेंगे तो ये इसलिए मैं आपको बोलने हूँ कि अगर आप channel पे नए हैं ये वीडियो देख रहे हैं तो please video को like करेंगा चानल को subscribe और bell icon को press करेंगा जिससे की आपको next जो चाय वाली वीडियो है वो बहुत जल्दी मिल जाए next, हम भी मैंने आपको tarnic acid बता दिया, citric acid होगा, malic acid होगा और tartaric acid होगा last acid आता है हमारा lactic acid very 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 important क्यों? lactic acid जो है वो आता है दूद में, milk milk है, milk product जितने भी होते है वोन सब में lactic acid पाया जाता है अलग-अलग forms में present होता है जैसे lactobacillus, lactose, ऐसे bacteria virus के नाम होते है तो इसी तरीके से अगर acid milk products से related कभी भी आपसे acid पूछा जाए ना तो lactic acid आँख बन करके टिक करके आजाना एकदम ठीक होगा आँख बन करके टिक तो नहीं हो सकता फोड़ा fake दिया मैंने, कोई बात नी मतलब मैं बता लिए हूँ कि ये काफी easy है lactic acid आपको याद में रखना है lactic acid का मतलब होता है कि जो मिलके अंदर acid पाया जाता है okay now my dear viewers आज की वीडियो में सिर्फ इतना total 5 acids मैंने आपको बताए है total 5 acids जो आज की इस वीडियो में बताए है वैसे तो और भी बहुत सारे acids है जिसे मैं बता दूँग अगर आप कहेंगे तो otherwise अभी 5 जो है ना आपको बता है क्योंकि जिन चीज़ों के नाम लिए वो हमारी लाइफ में day to day life में हम कभी ना कभी दिन में एक बार तो definitely ले लेते हैं fruits के अगर बात करें तो वो season basis पे हो जाता है otherwise chai, milk, milk से related जितने भी products होते हैं tomato, potato हो गया एक दिन में एक बार दो बार तो आप use करते ही होंगे so आपको पता होना चीए कि जो चीज़ आप खा रहें उसके अदर कौन सा acid mineral vitamins present है तो आज की जो हमारी वीडियो थी वो acid से related थी इसलिए मैंने आपको acids के बाले में बता दिया 5 assets पढ़ाए हैं और इन 5 अगर आपने लास तक वीडियो देखिया ना तो इन 5 assets के नाम आपको comment section में देनी है now मिलते हैं next video में next video में मिलने से पहले आपको चानल को subscribe करना पड़ेगा like भी करना पड़ेगा request रिक्वेस्ट ही कर सकती हूं अगर आप वीडियो देख लेते हैं तो like करने में ज़्यादा देर तो नहीं लगती पर फिर भी पताने क्यों like नहीं करते हैं करनी चाहिए आपको video like so video को like करना है channel को subscribe करना है और इन सब के अलावा आप मुझे instagram पर भी follow कर सकते हैं जिसका link में इस video के description में देदूंगी और आप मुझे वहां पर भी connect हो सकते हैं ना मिलते हैं इस video में thank you so much watch लीजे सरदियाम ऐसे भी start हो गई है थोड़ा ठंडा मौसम हो गया है तो इस चीज के थोड़ा enjoyment करिए मौसम के मज़े लीजे और आप सब अपनी studies पर focus करिए अभी जो time period चल रहा है बहुत crucial time हो और search में इतनी vacancies आ रही हैं कि आप कहीं ना कहीं पका set हो सकते हैं अगर आपका government job कहीं पे भी job का सपना है तो try करते रहिए कोशिश करिए हमेशा और consistent तो जरूर है किसी भी चीज में आप लो बाकी success तो मिल जाएगी अगर यह सब चीज़ा आप follow करेंगे और discipline में रहेंगे तो definitely मिलते है नेक्स वीडियो में thank you so much इसके अलावा आप मुझे कोई भी जो आपका particular topic concept कुछ आपको समझना है किसी अलग चीज के बारे में पूछना है तो आप मुझे comment कर सकते हैं अगर possible हुआ तो उसके उपर भी मैं वीडियो record कर दूँगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब मौच लीशे और नेक्स वीडियो का wait करें वैसे तो alternate days पे आते हैं लेकिन यह वाली वीडियो Sunday ही आती है तो next Sunday का wait करें नाओ, okay? Bye-bye याल लगे आप लोग्र THANK YOU